Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं हूं अमरजीत। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम बात करने वाले हैं UPTET 2020-21 के बारे में, जो कि आपको पता है कि आज आपका Final answer key और 25 तारीख को जो है आपका रिजल्ट जो है वो आने वाला था। लेकिन हम बता दें कि दो दिन पहले ही हमने बताया था कि पीएनपी जो है, मतलब जो UPTET की परीक्षा कंडक्ट कराती है, वो गवर्नमेंट से जो है वो अप्रूवल मांगी है कि हम रिजल्ट जो है, मतलब रिजल्ट या फिर Final answer key जो है वो जारी कर दें, आचार संहिता का उल्लंघन होगा कि नहीं होगा। तो देखिए फाइनली जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से अनुमति नहीं मिली है। तो मान लीजिए आज आपका लगभग ज़्यादातर चांस यही है कि आपकी जो आंसर की है, मतलब फाइनल जो रिवाइज आंसर की है वो ना जारी होंगे, मतलब जारी जो है वो नहीं होंगे। लेकिन और जाहिर सी बात है यदि आपके जारी नहीं होते हैं Final answer key तो आपका 25 तारीख को जो है वो आपका रिजल्ट नहीं जारी होगा। आज के न्यूज़पेपर में क्या दिया है उसके बारे में जो है हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, तो वीडियो के लास्ट तक आप जरूर बने रहेगा। तो यहाँ पे जो है वो ज़्यादा न्यूज़ नहीं है और यहाँ पर ज़्यादा हम डिस्कस भी नहीं करेंगे। तो यहाँ पे जो आपका बताया गया है कि UPTET की उत्तर कुं-, उत्तर कुंजी मतलब रिवाइज आंसर की, Final answer key आज जारी होने के जो है बहुत कम उम्मीद है। जब इस तरीके से आपको न्यूज़पेपर में देखने को मिले कि बहुत कम उम्मीद है, तो मान लीजिए कि उम्मीद ही नहीं है। तो यहाँ पर जो बताया गया कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET की अंतिम उत्तर कुंजी के लिए अभ्यर्थियों का इंतजार करना पड़ रहा है। तेईस फरवरी को जो है, तेईस जनवरी को जो है वो परीक्षा हुई थी, जिसमें अठारह लाख अभ्यर्थी जो है वो शामिल हुए थे। प्रस्तावित सारणी के अनुसार, मतलब टाइम टेबल के अनुसार जो है तेईस फरवरी को जो है अंतिम उत्तर कुंजी और पच्चीस फरवरी को जो है परिणाम जारी किया जाना है। विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय मतलब पीएनपी के द्वारा जो है पच्चीस फरवरी को जो है परिणाम जारी करने के लिए जो है अनुमति मांगा गया था, लेकिन मंगलवार मतलब कल तक जो है वो देर शाम तक जो है वो अनुमति नहीं मिली है। तो नॉर्मल सी बात है, अनुमति मांगे हैं और हमने उस टाइम भी बताया था कि अनुमति इन लोग जब मांगते हैं इन लोग की अनुमति जो है वो नहीं मिलती है। ऐसे में जो है बुधवार को मतलब आज जो है उत्तर कुंजी जारी करने की जो है बहुत कम ही उम्मीद है। अगर उत्तर कुंजी तेईस फरवरी को नहीं जारी होती है तो यहाँ पर आगे हम यहाँ पर देखेंगे जारी नहीं, अ, अगर उत्तर कुंजी तेईस फरवरी को जारी कर दी गई है तो परीक्षा नियामक प्राधिकारी को जो है पच्चीस फरवरी को जो है परिणाम जारी करने का जो है वो दबाव भी बढ़ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर यही है कि पीएनपी जो है गवर्नमेंट की तरफ से अप्रूवल जो है वो मांगी थी कि हम आंसर की जो है और रिवाइज आंसर की मांगे, लेकिन कल तक जो है इनको अनुमति नहीं मिला था। तो अब आज ये क्या करते हैं, आपके आंसर की जो है जारी कर देते हैं कि नहीं जारी करते हैं। यदि आज आपके आंसर की जारी कर देंगे तो इनको जो है पच्चीस फरवरी को जो है वो रिजल्ट जारी करना पड़ेगा, और यदि नहीं जारी करते हैं, और नॉर्मल सी बात है, अब देखिए अब आने के बाद ही कंफर्म होगा कि क्या होगा, लेकिन इनको ये यदि अनुमति मांगे हैं और अनुमति नहीं मिला है तो हमें नहीं लगता कि बिना अनुमति मिले इन लोग जो है वो रिवाइज आंसर की या फिर रिजल्ट जो है वो जारी कर दें। लेकिन यहाँ पर हम बात करें कि ये क्या सही है, देखिए तो ये जो है आपका बिल्कुल गलत है, क्योंकि उत्तर प्रदेश का ही आप देखेंगे तो और जो है वो मतलब और जो रिजल्ट है और परीक्षाओं के रिजल्ट जो है वो जारी कर दिए गए हैं। लेकिन यहाँ पर जो है इसका मेन मुद्दा जो है वो देखिए इलेक्शन से है, इसलिए जो है इन लोग जारी मतलब इन लोग जो है इस तरीके से जारी नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आचार संहिता का मतलब ये होता है कि आचार संहिता में जो है वो आपका न्यू काम मतलब नया काम जो है वो नहीं होता है, जो कि UPTET की ये जो मतलब वर्क हो या फिर इस पे जो काम चल रहा हो ये जो आपका है ये पुराना है, क्योंकि आपको पता है कि आचार मतलब।
जो आपका आचार संहिता हो या फिर कुछ भी हो, उसी में पेपर जो है वो हो गया था। और इसका जो कार्यक्रम था, मतलब इसका जो शेड्यूल था वो आचार संहिता से पहले ही था, तो इसलिए इन लोगों को जारी कर देना चाहिए। बाकी नहीं जारी कर रहे हैं तो इन लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। बाकी देखिए थोड़ा सा आपको इंतजार ही करना पड़ेगा, लेकिन इस तरीके से न्यूज़पेपर में जो है वो दिया हुआ हो कि उम्मीद कम हो और आचार संहिता का उल्लंघन, अप्रूवल मांगे हैं, तो बाकी जो कुछ भी ऑफिशियल आने के बाद ही इन्फॉर्मेशन होगा। लेकिन आज के पेपर में जो है यही अपडेट दिया है, बाकी जो कोई भी इन्फॉर्मेशन आता है तो हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। यदि आप अभी तक जो है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो बिल्कुल कर लीजिएगा। जो कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन या फिर नोटिफिकेशन जो है वो मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से, तो यहाँ बिल्कुल फैक्ट के साथ और रियल जो है वो इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर किया जाता है। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.